Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम बात करेंगे मोबाइल के कुछ ट्रिक्स के बारे में, जिससे अभी क्या है कि काफ़ी लोगों के पास 4G फ़ोन है और उन्हें 5G को यूज़ करना है, तो कुछ तरीके हम आपको बताएंगे जिससे आप लोग अपने फ़ोन में, आपका फ़ोन तो 4G है बट आप लोग 5G की कनेक्टिविटी ले सकते हैं और काफ़ी फास्ट इंटरनेट को यूज़ कर पाएंगे। ठीक है, तो क्या क्या तरीके हैं इस वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। ठीक है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ओपन करेंगे अपने डिवाइस में सेटिंग्स, कनेक्शंस पे हम क्लिक करते, मोबाइल नेटवर्क्स पे अगर हम क्लिक करेंगे तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हमारा 4G फ़ोन है। ठीक है, अब हमें करना क्या पड़ेगा 5G कनेक्टिविटी करने के लिए, आपको जाना है APN पे, एक्सेस पॉइंट नेम्स पे। ठीक है, हम इस पे क्लिक करेंगे तो हमने देखिए एक जियो 5G का APN बना के रखा है। तो हमें क्या करना होगा, आपको ऐड पे क्लिक करना है, एक नया APN को सेटअप करना होगा। ठीक है, तो APN पे हम क्लिक करेंगे, नाम आपको जियो 5G या फिर जो भी कंपनी का सिम कार्ड यूज़ कर रहे होगे, एयरटेल 5G कर सकते हैं, वी आई 5G कर सकते हैं, B S N L 5G कर सकते हैं। ठीक है, सेकंड आपको APN पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको W W W dot Google dot com कर लेना होगा। Then proxy, port, user name, password, server, M M S C, M S proxy, M M S port, M C C, M N C, authenticates type, A P N type, इनको आपको डिफ़ॉल्ट ही रहने देना है। देन आपको APN प्रोटोकॉल पे क्लिक करके I P V four slash I P V six कर देना है। रोमिंग प्रोटोकॉल पे भी क्लिक करके I P V four slash I P V six कर देना है। देन आपको बी आर एल पे क्लिक करके अनसर्टिफाइड रहेगा, इसको अनटिक करके एल टी करना होगा, ओके पे क्लिक करना है और इसको सेव कर देना है। सेव करने के बाद जो भी आपका कस्टम APN हमने जो 5G वाला APN सेटअप किया, सिंपल आपको उसको सेटअप करना है। उसके बाद आप लोग काफ़ी बेहतरीन तरीके से जो है 5G कनेक्टिविटी यहाँ पे ले सकते हैं। ठीक है, जो हमने आपको APN बताया वो 5G APN है, जिसका यूज़ करके आप लोग काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे 5G कनेक्टिविटी ले सकते हैं। ठीक है, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.